हुण आपा करांगे व्याक्रण इस तो पहला लिपीत पाशा आपा पढ़ लिए व्याक्रण नो अंग्रेजी विच ग्रामर किया जानद है व्याक्रण मूरो विच संस्क्रित पाशा दा ही शबद है जज़ अर्थ हुनद है विचलेशन करना यानि कि तोड़ना जोड़ खोलना किसी समूद अंगा दे नू वाख करना व्याक्रण दा सम्मंद पाशा नाल होंदा है नाकी बोली नाल याद रखन वाली गला है इस चो ग्वैशन आ सकता है व्याक्रण दे नियम आम तोड़ते स्थिर होंदे हान जदो कि जीवित पाशा गतिशेल होंदी है यानि कि इंदे नियम कदे बदलन के नी व्याक्रण विच मुख तोरते पंज तत शामल होंदे हान याद रखन वाली गाल है कि तत की नहांता पंज तातू जड़ा की मूल शब्द होंदा है उस तो बाद शबद, वाकांश, उपवाग, ते फिर वाग ये पांच तत व्याक्रण दे हान लेकिन जिन दे पाग देखिए मुख तोरते ता ओ तिन पाग हान केड़े केड़े वरन बोध, शब्द बोध ते वाक बोध उपर तत ताइसे होंद पाग है ठीक है ओ भी मुख पाग किने हान तिन केड़े केड़े, वरन बोध, शब्द बोध ते वाक बोध व्याक्रन नूँ चार पागा में चवन्डेया जा सकता है जे आम तोरते देखिया था वो केड़े पाग हान वरन बोध, शब्द बोध, वाक बोध, ते अर्थ बोध मैं वापस रिपीट कर रही है कि मुख तोरते तेन पाग हुन देहन लेकिन वैसे आम तोरते चार पाग केड़ा पाग एड़ किता जानदा है ता ओ है अर्थबोध ठीक है जी होन आपको कुछ डेफिनिशन बारे देखांगे जिड़े की पुछलेंदे की डेफिनिशन किना दी है पहली परिवाश है कि व्याकरन किसे पाशा दी वर्तों दे नेमा दा लिखा जो का याने कि जदो नेमा दी गल गिती ता ओ केड़े किना ने किती डॉक्टर प्रेम प्रकार सिंग इना नो याद है में राख सकते हूँ कि प्रेम देवी आपने नियम हों देहान, ठीक है, तो नियम या नेम जित्थे आजे, ओ प्रेम है, नेम प्रेम, ठीक, उस तो पाथ next जीड़ी डेफिनिशन है, जीड़ी विद्या किसे पाशादा ठीक सरूप दासके, उस दे ठीक बोल लिखना थे पड़न दी गल जड़ी है, और जोगिंदर सिंग्जी ने किती है, ठीक है, अपनी ट्रिक बनाओ, लेकिन याद कि में भी करके तो नो करना पाएगा, उपर प्रेम नेम याद करता है, नीचे जोगिंदर वीचे चाहर रख रहें केड़े केड़े सरूप बोलन लिखन पड़न, ठीक, नेक्स्ट है व्याकरण नेमा राही, ये कुछ होर डेफिनिशन भी है, किसे बोली दी शुद या अशुद होंद दी परक किती जान दी, किसे बोली नो पड़न लिखन लई, बढ़ाए गए नेमा दे काठनू ही व्याकरण आख्या जाना है, हमें कर व्याकरण बेली ने त्यार कीता, एक ने करवाया, एक ने कीता, तक ग्राहम बेली ने कीता, तक कैरी ने कराया, देखो कराया विल्यम ता याद रहे जेगा, क्योंकि विल्यम कैरी कराया, क्का क्का क्का, कैरी ने किनू आख्या, अपने बेली नू आख्या, की करन वास्ते त्यार करने वाज थे, ठीक है जी, कदों, ठारासो बारा देविच, पंजाबी दे पहले व्याकरण दी जड़ी लिपी सी, वो रोमन सी, देखो दोनों यह अंग्रेजी सी ता रोमन ही ओनी सी, लेकन गुर्मुक ही लिपी देविच, याने कि गुर्मुक ही अक्षरा पहला दी गल लेए, ठारासुस्तार्ट की कि तासी ने गुर्मुक ही अक्षरा दे विच, पहला व्याकरण दी लिखिया, लेखो भून गल करांगे पिंजाबी व्याकरण दे चार पागा दी, पहला पागए वरन बोध, वरन दा अर्थ है अक्षर, दे बोध दा अर्थु बैख उपाव है अक्खरांदी जानकारे इस विच वर्ण वरण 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 उचारन लगा मात्रां ते लगा करे इस सब दिगालों अलों वरन माला उ तो लेके लल्ले दे पैर बिंदी तक एक ताली वरन हान पहले पैंती बात चे बिंदी अले अखर वरन वंड विच स्वर्विंज नांदे हान वरन उचारन विच तुनी लगा तुनी आ केडिया हन मुक्ता मुक्ते दे कोई भी साइन नहीं होंदा कन्ना सिहारी बिहारी आंकड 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 नो अपा थल्ले एक लाइन लगा के शो करते हैं ठीक है उस तो बाद दुलेंकड फिर लां दुलामा होडा तेक नोडा ये सारी लगा तुनी आ हन लगा खर केड़े हन बिंदी टिपी ते अधक दो तकार केड़े हन हाहा रर्रा ते वावाध शबद बहुत जड़े है और व्यक्रन दे जिस पाग वेज़ शब्दा बारबे स्थार सहीत जानकारी दित्ती जावे उस नूं की कहनदे हन शब्द बहुत कहन दे इस पाग विज शब्द बड़तर देख दे है पांत्रन, शब्द अर्थ, शब्दां से मन्दी जड़ी भी पत्वंड है, वो इसी कैटिगरी देवेच कीती जान दी है, ठीक है जी, एगल आपने याद रखने हैं, किन देवेच शब्द बोद देवेच, उना पर देखांगे शब्द बनत्र, शब्द बनत्र दा मतलब है क शब्द नो के मां जोडना, जिमें औरारात अउरत, शब्द रजणा अमतलब मतलब जिमें समासी शब्द है, उत्पन शब्द है, अगेतर पिछे से लगा के, शब्द दी श्रेणिया एक स्पेशल कोड है, पंसो पैंट 8 Suddenly नत्ति गंगन गरा लेंधा, ये बोट ही पेमस क इन्हों याद करना से स्पेशल गंगानगर लोग की जानदेने ते मैं वी इस्ट्री ए देख्या नेट पे बहुत ही वदिया इना ने समझाया हुए ऐसी गंगानगर लेने चलो देख्या उन शब्दां दे अर्थां दा समझ्द विरोधी शब्द समान आर्थक शब्द है शब्द रुपांतरन नाव दे ज़द विशेशन दे गालूं दे पद वन्ड यानिकी जदो शब्द श्रेणिया देख्या बहुत अर्थक शब्द जदो अर्क कौनी क्या गीती जानते हैं। किर्या की हो रही है। क्योंकि आपच्छा नाम अर्थ ब्धुद्धा विलिता है। उस दा दुझा नाम फुटकल भी हुनते है। व्याकरन दे इस बाग विच वाकांश मुहावरे अखाना वारे जान करी दित्ती जान दिये वाकांश के हुन दे हन ता शब्दान दा समू ही वाकांश है कन दा कच्चा लाई लग मुहावरे की हुंदे हां तक खिरिया समेश शम्दा दा समू हत पीले करने तीदा व्या करना अखान की है वाकवर्गी काई है जमें आप पला जग पला चंगे वनुक नू सारे चंगे ही लगते हैं हुण वरन बोध दी गल करांगे तह वरन वरन दा अर्थ हुंदे अखर जा चिन कई वर येश्च कनफ्यूज हो जाँदे एक दोनों ही सेम हान परिभाशा की है कि उचारन अंगावलनों उचारन कीती है तुनियानों लिखती रूप विच प्रक्टाउन ले वर्ते गए चिन्नानों वरन के जाँदे तुनियानों जदो कोई खास लिखती रूप दे जाँदे तो वो लिपी बन जाँदे पा वरनानों चिन्नानाल अंकित करना वाक वाक दे विशेश ठांग नों लिपी किया जाँदे गुर्मों की लिपी दे विच आठ जड़े वर्ग हान उन्दे बंडे गए याद रखन नमाला क्या जाँदे तुसी एक लाइनिंग देखे वेगी पूरी गुर्मों की लिपी दे पहला पैंती अक्र सन इसी करके इसनों पैंती अक्री केंदे सी पर फार्सी दे पर बाव करके पांच अक्र होर पाता केड़े केड़े ससे पहर बिंदी खके पहर बिंदी गगे प प्रकार अक्रांदि गिंती चाली होई, लेकिन अंग्रेजी दे पर बापतों बार लल्ले पर बिंदी भी पंजाबी पाशा विबाग ने ऐड करती। केड़ा पंजाबी पाशा भी भाग सी, तव पटियाला वला सी, ठीक है, इना वल्लों लल्ले पैर बिंदी भी आड़ करते, हों तो अजोग की पंजाबी विच किन्ने वर्न हान, तो टोटल इकताली वर्न हा, वर्न माला नू क्योंकि आठ वर्गां विच वर्गां विच वर वर्ग क, ख, घ, क, ते अंगा। असी उनानू चार वर्गा मीच बन दे हैं, पहला स्वर तुझा व्यंजन तीजा अनुना सकते चोथा दुत अकर विचाई का माँगे कि जे तुसी अपने आप विश्वास रखों ता तुआ डिका में आप इनू रोकना ना मुम्किन हो जाएगा, बस शर्त है कि तुसी किसी वितरा अपनी पढ़ाही विच लगे रहो, कंटीन्यू करो, ते पटकना नहीं है, एग्जाम जी ना दुसी बढ़े रहने, थैंक यू सो मच, जे दुसी उन तक सब्सक्राइब नहीं केता तक करते जाना, थैंक यू